Gangster जिसने किए दर्जन भर से ज्यादा कत्ल, गैंगस्टर जिसने दुश्मन जिंदा नहीं छोड़ा, गैंगस्टर जो डुबोकर कत्ल करता था, आखिरकार वो गिरफ्तार हो गया। देख लीजिए इस गैंगस्टर को, इसने दिल्ली एन सी आर में जुर्म की ताबड़तोड़ वारदातें अंजाम देकर गदर मचा रखा था। इसके सिर कम से कम सत्रह कत्ल का इल्जाम है। यही वजह थी कि इस पर पुलिस ने पचास हजार रुपए का नकद इनाम रखा था, लेकिन सात अक्टूबर को इसे ग्रेटर नोएडा के नॉलेज पार्क थाना इलाके से गिरफ्तार कर लिया गया। नवीन मलिक उर्फ naveen jatt नाम का ये गैंगस्टर Gadar Gang का सरगना है। गैंग में हरियाणा और यूपी के दो सौ से अधिक बदमाश हैं। नवीन के ऊपर बीस से अधिक लोगों की हत्या का आरोप है।
थाना नॉलेज पार्क और एस टी एफ मेरठ के ज्वाइंट ऑपरेशन में पुलिस मुठभेड़ में नवीन उर्फ छोटा, जो हरियाणा का रहने वाला है, शातिर अपराधी है, इसको गिरफ्तार किया गया है। इसके पास से बत्तीस बोर की पिस्टल, कारतूस, एक मोटरसाइकिल बरामद हुई है। इन लोगों ने नॉलेज पार्क थाना क्षेत्र में एक अभियोग पंजीकृत हुआ है हत्या का। इन लोगों ने रोहित नाम के लड़के को बुलाया। बुलाने के बाद दिल्ली के डी डी ए कॉलोनी सेक्टर चौंतीस में इन लोगों ने उसको शराब पिलाई। शराब पिलाने के बाद वहां पर बाथ टब में जब वो नशे में हो गया तो बाथ टब में डुबो करके उसको मार दिया और गाड़ी में ला करके ए पी जे इंस्टीट्यूट के पास जो नाला है नॉलेज पार्क क्षेत्र में, वहां पे फेंक दिया। बॉडी की शिनाख्त कराई गई, अन्य बिंदुओं का परीक्षण कराया गया, कुछ सोशल मीडिया साइट्स का भी अध्ययन किया गया। इसके आधार पर अभियुक्त गिरफ्तार हुआ है। इसमें अन्य इनके कुछ साथी हैं, उनके लिए भी टीमें दबिश दे रही हैं।
पुलिस ने इसके पास से पिस्टल, चार कारतूस, मोबाइल, बाइक और पाँच सौ रुपए बरामद किए हैं। गैंगस्टर नवीन मलिक की तलाश ग्रेटर नोएडा पुलिस को एक हत्या के मामले में थी, जिसकी दिल्ली के समयपुर बादली इलाके में हत्या कर शव को ग्रेटर नोएडा के नॉलेज पार्क इलाके में फेंक दिया गया था। Additional D S P Greater Noida Vishal Pandey के मुताबिक सत्ताईस जुलाई को नॉलेज पार्क थाना इलाके के नाले में एक शव मिला था, जिसकी पहचान रोहतक के रहने वाले इक्कीस साल के रोहित के रूप में हुई थी। लिहाजा मामले की जांच ग्रेटर नोएडा पुलिस और मेरठ एस टी एफ ने शुरू की।
ये बहुत ही शातिर गैंग है। इन पर दर्जनों भर हत्या हत्या रंगदारी, लूट के मुकदमे हैं। पच्चीस हजार का इनामिया है। हरियाणा में कई घटनाएं इन्होंने की है। मुजफ्फरनगर में तेरह हत्याकांड हुआ था, उसको इन्होंने अंजाम दिया है। ये बहुत ही शातिर अपराधी है। इसकी पूरी क्रिमिनल हिस्ट्री हम लोग देख रहे हैं। इसके अन्य साथियों को पकड़ेंगे, इनके विरुद्ध गैंगस्टर एक्ट के तहत भी कार्रवाई की जाएगी।
बकौल पुलिस, एक लड़की के जरिए नवीन ने रोहित को दिल्ली बुलाया था। पूछताछ में पता चला कि रोहित और उसके तीन दोस्तों पर नवीन के दोस्त प्रवीण की हत्या का आरोप था, जिसका बदला लेने के लिए इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया। नवीन मलिक पर पहले से दर्जन भर हत्या के मामले दर्ज हैं। कहा जाता है कि नवीन मलिक अपने दुश्मन को डुबोकर मारा करता है। इसके अलावा इसे किडनैप कर फिरौती मांगने का भी शौक था, लेकिन इसकी गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने राहत की सांस ली और अब इसके गुनाहों का हिसाब अदालत करेगी।